पुराने चाइना में एक किसान बहुत बुढ़ा हो गया, वो इतना बुढ़ा हो चुका था कि अब खेतों का कोई सभी काम उससे ना हो पाता था, इसलिए अब वो पूरे दिन घर के बाहर वाले चबूतरे में बैठा रहता, अब उसने खेत जाना और घर का कोई सभी काम करन पूरी तरह से छोड़ दिया था, उसका बेटा अब भी खेतों में काम कर रहा था, वे जब भी खेत से काम करके वापस लोड़ता, तो अपने पिता को चब उतरे पर बैठा पाता, अब ये किसी काम के नहीं रहे, अब ये कुछ भी नहीं करते, बेटे ने मन ही मन सोचा, ए जैसे ही घर के बाहर पहुँचा, उसने अपने पिता को चबूतरे पर बैठा पाया, ये देखकर उससे अपने बुढ़े पिता पर बहुत गुस्सा आया, उसे इतना गुस्सा आया, कि उसने घर के पीछे पड़ी लकडियों से एक बड़ा सा ताबूत बनाया, वे उस ता ताबूत के अंदर लेट गया, बेटे ने ताबूत को बंद किया, और उसे घसिरता हुआ, खेत के अंतिम छोड़ दक ले आया, जहां एक बहुत बड़ी चटान थी, वह ताबूत को चटान से नीचे फेकने ही बाला था, कि उसे ताबूत के अंदर से खट-खटाने की एक धीमी सी आवाज आई, उसने ताबूत खोला, बोड़ा किसान अभी भी बड़ी ही सांती से ताबूत के अंदर लेटा हुआ था, उसने बड़े ही सांत भाव से अपने बेटे के दरब देखा, और कहा, मैं जानता हूँ कि तुम मुझे इस चटान से नीचे फेकने वाले हो लेकिन उससे पहले कि तुम ये करो, क्या मैं तुम्हें एक सुझाओ दे सकता हूँ, लड़के ने कहा, क्या सुझाओ है, बोड़े किसान ने कहा, अगर तुम मुझे इस चटान से नीचे फेकना ही चाहते हो, तो बेसक फेक दो, लेकिन इस सुन्दर से ताबूत को खराम म इनसान है, ये हमारे दिखावे की बज़ाए, इस बात से तय होता है कि, हम उन लोगों के साथ कैसा व्यवार करते हैं, जिन से हमें कुछ भी नहीं मिलता, आखिर हम उन लोगों को किस नजर से देखते हैं, जो हमें कोई फाइदा नहीं पहुँचा सकते हैं, क्या हम उनके स में एक बार गहराई से सोचने की जरूरत है कोशिस करें कि हर इंसान के साथ पुरे इज़र और गरिमा के साथ ब्योहार करें ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स वीडियो में